खबर है रीवा से। रीवा जिले के जवा तहसील अंतर्गत ग्राम देवरी में एक पुलिस आरक्षक पर बिजली विभाग ने फर्जी बिल का प्रकरण बनाकर न्यायालय में दिया और न्यायालय ने आरक्षक के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी कर दिया है। जब परिवार में उनके बड़े भाई मोहित सिंह को इसकी जानकारी हुई कि बिजली चोरी के प्रकरण में उनके छोटे भाई का गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया है, तब उन्होंने मीडिया के सामने बताया कि बिजली विभाग द्वारा देवरी निवासी जितेंद्र सिंह पिता लल्लू सिंह, जो इंदौर में पुलिस विभाग में पदस्थ हैं, उनके खिलाफ बिजली का फर्जी प्रकरण कायम कर न्यायालय को दिया गया है। जितेंद्र सिंह अठारह साल से पुलिस की नौकरी इंदौर में कर रहे हैं। वो गांव कभी आते ही नहीं हैं, ना ही उनका यहां से कोई वास्ता है, ना ही यहां उनका कोई घर है, ना वो खेती करते हैं। इस बात की पुष्टि देवरी के सरपंच देव मुनि कोल ने की है। मोहित सिंह ने आरोप लगाते हुए कहा कि बिजली विभाग द्वारा कूट रचित तरीके से गलत प्रकरण बनाकर जितेंद्र सिंह को फंसाया जा रहा है। इस संबंध में उन्होंने बिजली विभाग जवा में आवेदन पत्र के माध्यम से शिकायत करके मामले की जांच करने की बात भी कही है। अब सवाल इस बात का उठता है कि जब पुलिस विभाग का कर्मचारी जितेंद्र सिंह देवरी गांव में नहीं रहता है, जिसकी पुष्टि सरपंच सहित कई ग्रामीणों ने भी कर रही है, तो बिजली विभाग द्वारा किस आधार पर बिजली चोरी का प्रकरण बनाया गया? कहीं बिजली विभाग के कर्मचारी मौके स्थल पर जाकर घर बैठे कागजी कार्यवाही तो नहीं कर रहे हैं? इस कार्यवाही से तो साफ यही सिद्ध हो रहा है तथा यह सवाल अब आम जनता के बीच चर्चा का विषय भी बना हुआ है कि बिजली विभाग की इस तरह के फर्जी प्रकरण ना जाने कितने ही गरीब लोगों के खिलाफ बनाए गए होंगे। वहीं जितेंद्र सिंह के भाई मोहित सिंह ने जिला कलेक्टर से मामले की जांच कर निष्पक्ष कार्रवाई की मांग भी करी है।
मोहित लाल सिंह, ग्राम दे ग्राम देवरी, पोस्ट पटियारी, थाना पनवार।
निवासी।
जो गिरफ्तारी वारंट जारी हुआ है, ये अभी तक हम लोगों को तो मालूम ही नहीं हुआ। जब पनवार थाना से एक सिपाही लेकर के सम्मान आए और बोले आपके भाई के नाम गिरफ्तारी वारंट है, जो कि ये बता रहे हैं थे कि चौर के जितेंद्र सिंह लल, पिता लल्लू सिंह के गिरफ्तारी वारंट है। तो हमने बल्कि उनसे ये तक कहा कि भाई चौर में जितेंद्र सिंह पिता लल्लू सिंह को आप पता कर लीजिए। तो वो बोले कि चौर में नहीं, आप तो देवरी के हैं ना। तो वो लिपिक त्रुटि बोले है। तो चौर में जब लिपिक त्रुटि है तो चौर के जगह अन्य आदमी मान लीजिए कोई दूसरा उसके बाप का भी है, है तो वो भी तो लिपिक त्रुटि में आता है। इसलिए जो बिजली विभाग है तो वो अपने दर बैठे काम करके केस बना करके प्रकरण बना करके भेज देता है। जो कि जितेंद्र सिंह इंदौर पुलिस में आज लगभग अठारह साल से नौकरी कर रहे हैं। यहाँ कभी कभार शादी अवसर पे आ, से आते हैं दो चार दिन, जो कि ना उनके पास घर है ना उनके पास ज़मीन है, तो उनके पास ये मुकदमा कहाँ से बनाया गया? जो इसकी जांच कलेक्टर महोदय, तहसीलदार साहब इसकी जांच करके इसका निरा निराकरण करें।
इस संबंध में आप कहाँ कहाँ शिकायत किए हैं?
इसके शिकायत जो है बिजली विभाग में दिया, इसका जन सूचना अधिकार के तहत पूरी फाइल मांगी गई और जो है ये प्रमाणित कर करा करके सरपंच के द्वारा देवरी और चौर दोनों के तरफ से कि वो इतने वर्ष से यहाँ नहीं रह रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, ये झूठा प्रकरण है।